हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज मैं आप सबको बताने जा रही हूँ किस प्रकार से हम मैनिक्योर करते हैं अपने हाथों को साफ़ करने के लिए, हाथों में शाइनिंग लाने के लिए, टाइटनिंग के लिए हम क्या करते हैं, किस प्रकार से मैनिक्योर करते हैं। मैनिक्योर किसको बोलते हैं पहले आपको सबके बारे में बता दूँ। मैनिक्योर हम बोलते हैं कि हाथों की देखभाल, किस प्रकार से हम हाथों की देखभाल करते हैं। हाथों की देखभाल के लिए हमको क्या क्या चीज़ों का यूज करना पड़ता है। हाथों में हमारे नेल्स भी आते हैं, नेल्स की कैसे हम फाइलिंग करते हैं, कैसे कटिंग करते हैं, उसको शेप कैसे देते हैं, नेल्स के कितने प्रकार रहते हैं और नेल्स में कितने प्रकार की शेप दी जाती है, ये सब की जानकारी हम आपको मैनिक्योर में देते हैं। इस प्रकार से pedicure हम करते हैं पैरों की देखभाल, तो उसमें पैरों में कौन कौन से क्रीम लगाए जाते हैं, किस प्रकार से उसका पैरों की सफाई की जाती है और पैरों के नेल्स की हम कटिंग करते हैं, उसमें शेप देते हैं। तो ये सब चीज़ें मैनिक्योर और pedicure में आती हैं। उसके लिए क्या क्या सामान यूज होता है मैं आपको वो सब भी बताने जा रही हूँ। जैसे मैनिक्योर है हमारा, तो उसके लिए भी आजकल मार्केट में किट आते हैं पूरे। जिस प्रकार से हम फेस में स्क्रब, मसाज और पैक, जेल ये सब यूज़ करते हैं, उसी प्रकार से हम मैनिक्योर pedicure में भी हम अपने हाथ पैरों में भी ये सब चीज़ें step बाय step करते हैं, जिससे हमारे हाथ पैर एकदम साफ़ हो जाते हैं। और नेल्स में भी हम मसाज करते हैं, नेल्स ऑयल मिलता है, मसाज क्रीम मिलता है, तो उससे हम पूरे नेल्स में मसाज करते हैं, जिससे हमारे नेल्स भी टाइट रहते हैं और उनमें साइन बनी रहती है, जो स्ट्रेचिंग रहती है उस वो फील हो जाती है।
तो देखिए फ्रेंड्स, किस प्रकार से हम आपको pedicure किया जाता है उसके step बाय step करके आपको दिखाया हुआ है, आप देखिए। तो नेक्स्ट वीडियो हम लाएंगे मैनिक्योर के लिए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं मैनिक्योर pedicure जो किट है वो VLCC का है। तो हमने गुनगुने पानी में VLCC का ये क्लींजर डाला है, कम से कम 10 बूंदें हमने क्लींजर की डाली हैं। तो उस पानी में हम 10 मिनट तक अपने पैर को डुबा के रखेंगे। उसके बाद हमने पैरों को जब अच्छे से भीग गए हैं, उनका जो भी गंदगी है वो अच्छे से भीग जाता है। उसके बाद हम ये पैर स्क्रब कर लेते हैं, अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। स्क्रबर है हमारे पास, ये pedicure का स्क्रब से अच्छे से पूरे पैरों के नीचे, पैरों के साइड में अच्छे से साफ़ कर लेंगे। उसके बाद ये जैसे ही हम नेल पॉलिश को निकाल लेंगे, अगर हमारे पैरों में नेल पॉलिश लगे हो तो उसको अच्छे से निकाल लेंगे। उसके बाद हम उसमें क्यूटिकल ऑयल होता है उससे अच्छे से मसाज करेंगे। किट में सारी चीज़ें दी रहती हैं, इसलिए उसमें देख देख के हम step बाय step कर सकते हैं। तो मसाज किस प्रकार से हम उंगलियों में करते हैं, जिससे नाखून में काफ़ी साइन आता है और नाखून आपके बहुत ही अच्छे हो जाते हैं और वो टाइट भी दिखने लगते हैं। और किसी के नाखून टूटने वाले रहते हैं तो वो मजबूत हो जाते हैं। उसके बाद हम देखिए क्या करते हैं, जिस प्रकार से स्क्रब फेस में लगाते हैं उसी प्रकार से हम पैरों का भी स्क्रबिंग करेंगे। स्क्रबिंग का क्रीम मिलता है, ये VLCC का हम किट यूज कर रहे हैं pedicure का। यह है स्क्रब, हमने स्क्रब निकाला और पैरों को पूरे अच्छे से स्क्रबिंग किया हमने। पैर हैं तो थोड़ा सा अपने हाथों को टाइट करना पड़ता है। फेस में जैसे आपको पता है कि फेस में तो हम एकदम हाथों को बहुत 0 डिग्री प्रेशर देके हम करते हैं, एकदम 0 प्रेशर में, लेकिन हाथों के लिए थोड़ा सा ज़्यादा हमको ताकत लगानी पड़ती है। तो अच्छे से पैरों की, जिससे हमारा जितना पैरों में टैनिंग रहती है, डेड सेल्स रहते हैं, वो सारे अच्छे से साफ़ हो जाते हैं, डेड स्किन हमारी।
और हमारा जो भी किट रहता है pedicure का या मैनीक्योर का, हम देखते हैं कि उसमें सबसे मेन काम हमारा वही रहता है कि हम अच्छे से उसका स्क्रबिंग करें। स्क्रबिंग मेन पार्ट रहता है। स्क्रबिंग से हमारी जितने भी पैरों में गंदगी रहती है वो पूरी साफ़ हो जाती है। आप देख रहे हैं यहाँ पर पूरी धीरे धीरे सारी गंदगी निकल रही है, पूरी टैनिंग रहती है तो डेड स्किन जो भी रहती है, क्योंकि पैरों का ज़्यादा यूज होता है हमारा, तो वो सब साफ़ हो जाते हैं। उसके बाद हम अच्छे से उसको साफ़ कर लेंगे स्पॉन्ज से, पानी में भिगा के पूरे अच्छे से स्क्रबिंग का बिल्कुल भी पार्ट्स उस पर नहीं बचना चाहिए। उसके बाद देखिए हम यूज करेंगे क्रीम। तो हमने यहाँ पर मसाज क्रीम यूज की है, VLCC की बहुत ही अच्छी मसाज क्रीम है। देखिए ये बहुत अच्छा किट आया है अभी मार्केट में, आप देख सकते हैं। इसका प्राइस 450, 50% मतलब इसमें वैसे वो 500 का था तो 50 रुपीज़ माइनस हुआ है। ये 450 में हमको मिल रहा है, ऑनलाइन लेने से आपको 400 में मिल जाएगा। देखिए इस प्रकार से हमने मसाज करना शुरू कर दिया है, पैरों के नीचे से ऊपर से पूरा पैर में। देखिए फ्लैपिंग होती है, पिंचिंग होती है। जिस प्रकार से फेस पे सारे स्ट्रोक रहते हैं उसी प्रकार से पैरों के भी स्ट्रोक रहते हैं और हाथों में भी स्ट्रोक रहते हैं, ताकि हमारे हाथ पैरों में टाइटनिंग रहे और सारा ब्लड का सर्कुलेशन अच्छे से बने। तो इस प्रकार से इसमें भी पिंचिंग रहती है। मसाज क्रीम को अच्छे से उसमें पूरी तरह से हम लोग क्या करते हैं, अच्छे से मसाज करते हैं, ताकि मसाज से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है हमारे पैरों में। साइन भी उसी से आती है। मसाज क्रीम हमको अच्छे से करके उसी पे एकदम सुखा देनी चाहिए। हमको मसाज क्रीम करते समय अगर सूख जाए तब हल्का सा पानी लेना है, नहीं तो हमको उसी में सुखा देना है। हमको पानी से वॉश नहीं करना है। मसाज क्रीम लगाने के बाद अच्छे से हमको सारी उंगलियों का थेरेपी करना है, उसको सर्कुलिंग करके वाइब्रेशन के साथ उसको घुमाना है सारी उंगलियों को। पैरों के तलवों में हमको अच्छे से देखिए सारे रिएक्शन हमको यूज करते हैं। उसके बाद सारा होने के बाद हमने उसको सुखा लिया अच्छे से। अब पैक लगाने के लिए हमने थोड़ा सा रोज़ वाटर पैक में मिला लिया था, क्योंकि वो थोड़ा सा ड्राई था, स्प्रेड नहीं हो रहा था अच्छे से, तो थोड़ा सा रोज़ वाटर मिला के हमने उसको अच्छे से पैरों में अच्छे से लगा दिया। अभी देखिए हम जब सूख जाएगा उसके बाद अच्छे से पैरों को उतार लेंगे। उसके बाद हम मॉइस्चराइज़र लगा के किसी भी कस्टमर के अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगा कर ही उसको भेजना चाहिए, नहीं तो ड्राई हो जाती है स्किन। हमने दूसरा पैर का इसी तरह से अच्छे से स्क्रबिंग कर ली। उसके बाद हमने पैरों को स्क्रब, जहाँ साइड में हमारे थोड़ा सा गांठ रहती है उसमें भी हमारा एंकल रहता है जो, उस पर हमारा बैठने की वजह से थोड़ा सा ब्लैकनेस आ जाती है, तो उसको जो है अच्छे से हमने स्क्रबर से साफ़ किया है। ये स्टोन एक साइड रहता है, एक साइड ब्रश रहता है इसमें। तो जहाँ पर हमारे ज़्यादा ड्राई स्किन है, डेड स्किन है, तो उसको निकालने के लिए पीछे एड़ियों में हम स्टोन का यूज करते हैं और स्क्रबर, और एक साइड में हमारा ब्रश रहता है, तो अगर नाखूनों में हमको साफ़ करना है तो ब्रश की मदद से हम करते हैं। और हमारा ज़्यादा ही डेड स्किन है, फटा हुआ है पैर, तो हम उसको स्टोन से अच्छे से साफ़ कर लेते हैं रगड़ के। उसके बाद हम नेल पॉलिश को अच्छे से रिमूव कर लेते हैं। जितनी भी नेल पॉलिश रहती है, नेल पॉलिश रिमूवर आपको पता होगा, बहुत ही अच्छे साइन देता है ये। अब देखिए हमने ये क्यूटिकल सारे नेल्स के लिए नेल फाइलर है, सारा पूरा बॉक्स है हमारे पास। तो हम सबसे पहले नेल्स के अच्छे से कटिंग करेंगे और उसकी फाइलिंग करेंगे। हमको कौन सा शेप नेल्स में देना है, बड़े बड़े नेल्स हैं तो हम उसकी अच्छे से फाइलिंग कर सकते हैं, उसमें शेप दे सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर राउंड शेप दिया है मेरा, और ये देखिए किस प्रकार से उसकी गंदगी साफ़ कर रहे हैं। पूरे जो भी डेड स्किन नेल्स के ऊपर जमी रहती है वो इससे क्यूटिकल नेल से अच्छे से साफ़ हो जाती है। अब देखिए जो नेल्स के नीचे साइड में हमारा बेस में जो भी गंदा रहता है और ऊपर को उठा रहता है तो उसको अच्छे से दबा लेते हैं और उसमें से जो भी गंदगी है वो साफ़ कर लेते हैं। सारे नाखूनों में इस प्रकार से हम कर लेंगे। उसके बाद देखिए मसाज से ही हमारे नेल्स में काफ़ी चमक आ जाती है। मसाज से हमारे नेल्स बहुत अच्छे हो जाते हैं। हमको घर पर ही ये आसानी से कर सकते हैं, हम अपने पैरों में खुद कर सकते हैं। यहाँ पर मैं किसी और से करवा रही हूँ क्योंकि ये सीख रहे हैं parlour, तो इसीलिए मैं उनको सिखाती हूँ। इसके बाद अच्छे से हम क्यूटिकल ऑयल है तो उससे हम अच्छे से नाखूनों की मसाज कर लेते हैं। उसके बाद हम पैरों में अच्छे से स्क्रब कर लेंगे। ये स्क्रब पकड़ के हमने किया, अच्छे से पैरों की स्क्रब किया बहुत अच्छे से। उसको कम से कम हम पैरों का स्क्रब कर रहे हैं तो 10-10 मिनट या 15 मिनट तक हमको अच्छे से करना चाहिए, क्योंकि पैर हमारे इतने सॉफ्ट नहीं रहते हैं। पैरों की स्किन में डेड स्किन निकालने के लिए थोड़ा सा टाइम रहता है, उसमें टैनिंग ज़्यादा रहती है, ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं लोग पैरों में। हाथ मुंह अच्छे से धुल लेते हैं लेकिन पैरों में थोड़ा सा टाइम लगता है सफाई करने के लिए। तो हमको अच्छे से पैरों के एंकल में जो भी दोनों साइड को ब्लैक है, मेरा बैठने की वजह से थोड़ा सा ब्लैकनेस हो गई है, तो उसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे हम। अगर हम घर में भी कर रहे हैं, क्रीम से नहीं मसाज कर रहे हैं, तो हम थोड़ा सा नींबू का पीस काट के हम उससे भी दोनों साइड को अच्छे से रगड़ सकते हैं, उससे भी वाइटनिंग होती है, टैनिंग दूर होती है। तो देखिए हर अंगुली के बीच में अच्छे से मसाज करना है, क्रीम को जाना चाहिए।
किस प्रकार से हम मसाज क्रीम लगा रहे हैं। इसके बाद देखिए मसाज करते हैं। सारे स्टेप्स पैर के भी होते हैं, पिंचिंग होती है, टैपिंग होती है और फ्लैपिंग हो रही है और SN8 नीचे में और क्रिस क्रॉस, इसमें सारे रहते हैं। और पैर के तलवे में हम अच्छे से मसाज करते हैं, उसके सारे पॉइंट्स दबाते हैं, जिससे हमारा पैरों में भी ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है। मसाज का मतलब यही रहता है कि हम अपने पैरों में ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा करें और पैरों में सुंदरता भी बढ़ाएं उसकी, और पैर साफ भी हो जाते हैं हमारे। ये चाइनीज़ बैंगल है, ये भी पैरों में करते हैं। बहुत सारे स्टेप्स हैं। इसको आराम आराम से 15 से 20 मिनट तक हम मसाज करेंगे। उसके बाद हमने उंगलियों को सर्कुलिंग क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज करने के बाद वाइब्रेशन से उसको टेंशन आउट कर दिया। उसके बाद हमने पैक लगाया। पैक लगाने के बाद अच्छे से उसको साफ़ करके अंत में अच्छे से साफ़ कपड़े से सुखा लिया हमने टॉवल से पैरों को। उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है, इसलिए कोई भी कस्टमर आपके पास आए तो आपको मसाज करने के बाद, पैक लगाने के बाद मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ज़रूरी है। हमारा VLCC की किट में मॉइस्चराइज़र नहीं है तो हमने उस पर लैक्मे का मॉइस्चराइज़र लगा दिया है। इस प्रकार से अच्छी तरह से पूरे पैर की मसाज करते हुए हम मॉइस्चराइज़र लगा देंगे। अगर कोई कस्टमर आपके पास आए तो अगर नेल पॉलिश लगाने को कहे तो आप बाद में उसको भी लगा सकते हैं, नेल को अच्छे से फाइलिंग करने के बाद।
तो आप सबने देखा फ्रेंड कैसे हमने मैनिक्योर किया अच्छे से step बाय step. आप इसको घर में आसानी से कर सकते हैं। इसको करने के लिए आप घरेलू सामान की इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जैसे नींबू हो गया, शहद हो गया, और उसमें हम थोड़ा सा शैम्पू, डेटॉल, रोज़ वाटर, ये सब चीज़ें डाल देंगे, एसीटोन डाल देंगे, हाइड्रोजन डाल देंगे, उसके पानी बनाकर अच्छे से क्रीम से मसाज कर सकते हैं गुनगुने पानी में अपने पैरों को रखने के बाद। तो इस प्रकार से आप अपना pedicure करते हैं।